हम लोग बात कर रहे हैं वेव नेचर ऑफ मैटर की, ठीक है। तो इस पे हम लोग थोड़ी थोड़ी चर्चा करते हैं। सबसे पहले डी ब्रॉगली ने बताया इसमें कि डी ब्रॉगली ने बोला, डी ब्रॉगली इन्होंने बोला कि अगर, अगर जो वेव है वो डुअल नेचर शो करता है, अगर जो वेव है वो डुअल नेचर से शो करता है, या जो रेडिएशन है, if, if radiation shows, if radiation, if radiation shows, shows dual nature, अगर रेडिएशन डुअल नेचर को शो करता है, मतलब क्या, पार्टिकल एंड वेव नेचर दोनों शो करता है, then, then since then the matter also should have, the matter also should have, should have dual nature. ऐसा उन्होंने क्यों बोला डुअल नेचर, ऐसा उन्होंने क्यों बोला? क्योंकि since the universe is symmetrical, since the universe is symmetrical, जो अपना यूनिवर्स है वो सिमेट्रिकल है, सिमेट्रिकल है। अगर रेडिएशन के, रेडिएशन दोनों प्रॉपर्टी शो करता है, रेडिएशन दोनों प्रॉपर्टी शो करता है, कौन-कौन से प्रॉपर्टी को शो करता है? वो, वो वेव प्रॉपर्टी को भी शो करता है और पार्टिकल प्रॉपर्टी को भी शो करता है। तो, तो जो मैटर है, मतलब जो पार्टिकल है, वो भी दोनों नेचर को शो करने चाहिए, ठीक है। उन्होंने बोला, उन्होंने बोला कि the momentum of particle, momentum, देखो उन्होंने बोला कि लैम्डा एंड पी, लैम्डा किस नेचर को शो करता है? Lambda shows the nature of wave, it shows wave nature. किसी भी चीज का लैम्डा क्या शो करता है? ये शो करता है वेव नेचर, ये रिप्रेजेंट करता है या शो करता है वेव नेचर। और पी क्या रिप्रेजेंट करता है या शो करता है? ये शो करता है पार्टिकल नेचर, पार्टिकल नेचर, ठीक है। तो इन दोनों में कोई रिलेशन होना चाहिए, और उन्होंने बताया कि जो मोमेंटम का रिलेशन वो होता है एच अपॉन लैम्डा के बराबर। अब देखो, यानी लैम्डा इज इक्वल टू कितना हो गया, एच अपॉन मोमेंटम। तो ये बात बहुत ये करने लग गई, बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करने लग गई कि सर आपने बोला है कि पार्टिकल भी वेव नेचर शो करता है, हम लोग भी तो पार्टिकल भी है, हम लोग क्यों नहीं वेव नेचर शो करते? तो उन्होंने बोला कि ये बात बिल्कुल सही है कि दोनों शो करते हैं और हम लोग भी वेव नेचर शो कर रहे हैं, बट क्यों अपन फील नहीं कर पा रहे? तो एच की वैल्यू कितनी है बेटा, 6.6 इंटू टेन का पावर ऑफ माइनस थर्टी फोर।
मोमेंटम कितना है, मान लो 70 केजी का ही आदमी ले लिया, या चलो 100 केजी का, या 80 नब्बे, 90 केजी का ले लेते, चलो 90 केजी का ले लिया, है ना, और वो किसी वेलोसिटी से मूव कर रहा, बहुत ज्यादा मूव कर रहा, मान लो 500 मीटर पर सेकंड से मूव कर रहा, बहुत ज्यादा ले लिया, एक्चुअल लाइफ में तो इतना हो भी नहीं सकता, मान लिया है हम लोगों ने। स्टिल जब आप इसको देखो तो ये ऊपर वाले टर्म के कंपैरिजन में नेग्लिजिबल है। तो lambda is very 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 small आता है। किसके लिए? मैक्रोस्कोपिक, मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट के लिए, ठीक है। तो जो मैक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट है वो भी डुअल नेचर करते हैं, बट क्योंकि अपना मोमेंटम बहुत ज्यादा हैवी हो जा रहा और जिसके कारण, जिसके कारण, जिसके कारण लैम्डा बहुत कम हो जा रहा, तो लैम्डा में लैम्डा इतना कम है इसलिए ये वेव नेचर हम लोग फील नहीं कर पा रहे। उन्होंने ये भी बोला कि जो अपना एनर्जी है उसका एक रिलेशन है, और एनर्जी इज इक्वल टू अपने पास है H C upon lambda. Energy को हम लोग और भी बोल सकते हैं एम सी स्क्वायर, तो एच सी अपॉन लैम्डा, और यहां से भी बताया गया कि lambda is equal to what H upon M C, जो कि है मोमेंटम के बराबर, ठीक है। किसका मोमेंटम अभी हम लोग बात कर रहे हैं? अभी हम लोग स्पीड ऑफ लाइट के बारे में बात कर रहे हैं। तो दोनों के लिए ये रिलेशन वैलिड है, दोनों के लिए ये रिलेशन वैलिड है। समझ में आया क्या बेटा यहां तक? हमारे पास डी ब्रॉगली के कंसेप्ट से क्या था कि lambda is equal to H upon momentum है। अब ये जो लैम्डा है, ये जो लैम्डा है ये किस पे किस पे डिपेंड करता है? डी ब्रॉगली वेवलेंथ। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? De Broglie, de Broglie's, de Broglie's wavelength, एक ही है ना, डी ब्रॉगली वेवलेंथ। ये जो है अपने पास de Broglie wavelength lambda, it is independent of, it is independent of, it is independent of charge, it is independent of charge and mass of the charge and mass, charge and charge, mass and nature, charge, mass, uh, एक सेकंड रुक जा, चार्ज नहीं, मास पे तो डिपेंड कर रहा है, मोमेंटम है ना, तो it's depend on charge and nature of the particle, charge and nature of the particle.
of particle. देखो बेटा मास क्यों नहीं बोला है ना, जनरली कई बार चार्ज एंड मास भी आता है। तो, अ, lambda is equal to H upon momentum. Momentum में क्या है, मास इंटू स्पीड। तो हम लोगों ने क्या बोला कि अच्छा ये तो मास पे डिपेंड कर रहा है, मास ज्यादा तो मोमेंटम, अ, क्या बोलता है, लैम्डा की वैल्यू अपना कम, क्योंकि मास ज्यादा तो मोमेंटम ज्यादा। अच्छा, तो अपन क्या बात किए, चार्ज जो है, जो अपना डी ब्रॉगली वेवलेंथ है वो इंडिपेंडेंट है charge and nature of the particle. कौन सा पार्टिकल, मैटर पार्टिकल या मटेरियल के पार्टिकल के इंडिपेंडेंट है। नेक्स्ट, अपने को एक चीज और पता होगा बेटा, मोमेंटम, मोमेंटम इसके लिए थोड़ा सा हम लोग आ जाएं तो एनर्जी इज इक्वल टू होता P square upon two M के बराबर। याद है क्या, याद है क्या, कैसे निकालते हैं sir, kinetic energy is equal to half M V square, ऊपर नीचे एम से मल्टीप्लाई कर दो और एम वी को मोमेंटम लिख दो, तो ये आ जाता है। अब यहां से लैम्डा इज इक्वल टू अगर मैं लिखूं तो ये क्या लिख सकते हैं, H upon under root of momentum की जगह पे ट्वाइस एम इंटू एनर्जी लिख सकते हैं। समझा ना बेटा। अब हम लोग ये लिख सकते हैं। अब यहां से ही सारी खेलें स्टार्ट होंगी। तो अब देखो एनर्जी को ये अपने पास आया और इससे बहुत सारे numerical निकाले जा सकते हैं। ठीक है, कैसे कैसे numerical निकलेंगे देखते हैं अपन। देखो एनर्जी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, एनर्जी को हम लोग लिख सकते हैं चार्ज पार्टिकल इनटू पोटेंशियल लिख सकते हैं। तो फॉर इलेक्ट्रॉन लिखते हैं हम लोग पहले, फॉर इलेक्ट्रॉन है ना, तो electron is equal to lambda H H upon under root of twice into M into charge into potential. अच्छा, लैम्डा एच की वैल्यू अपने पास कितनी है, 6.6 इंटू टेन का power of minus thirty four divided by two into M की वैल्यू मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है, 9.1 इंटू टेन का power of minus thirty one into charge of electron 1.6 into ten का power of minus nineteen into V. जब इस सबको आप कैलकुलेट करोगे ना बेटा, तो लैम्डा की वैल्यू, लैम्डा की वैल्यू उसको कैलकुलेट करेंगे तो देखो नीचे डिनोमिनेटर में वी को हम लोगों ने रखा है क्योंकि वी क्या है, पोटेंशियल है, है ना, पोटेंशियल आपको बताया जाएगा। तो ये बाकी सारे चीजें कांस्टेंट है। जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये 12.3 एंगस्ट्रॉम अपॉन वी के अंडर रूट वी के बराबर आएगा। तो wavelength of, wavelength of electron आप कैसे दे सकते हैं, उसको दे सकते हैं lambda is equal to 12.3 angstrom upon V के बराबर कर सकते हैं। ठीक है, अब यहीं पे अगर मेरे पास प्रोटॉन आ गया, प्रोटॉन आ गया, ठीक है, तो lambda is equal to equation तो सेम रहेगा, वो क्या होगा, h upon under root of twice mass into electron volt, but h की वैल्यू ये तो सर फिक्स थी, Divided by mass of proton, याद है क्या बेटा? मास ऑफ प्रोटॉन कितना होता है? 1.6 इंटू टेन का power of minus twenty seven. Electron volt यानी 1.6 इंटू टेन का पावर ऑफ माइनस नाइनटीन, और यहाँ पे वी, यहाँ पे वी। जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे बेटा तो लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी 2.8, 2.86 या 2.8 angstrom upon under root V के बराबर आ जाएगी। सिमिलरली थर्ड अगर आप ड्यूट्रॉन के लिए निकलेंगे, ड्यूट्रॉन पार्टिकल के लिए, ठीक है, तो उसके लिए भी जब आप लिखेंगे तो लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी बेटा, उसके लिए लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी 0.20 एंगस्ट्रॉम अपॉन अंडर रूट वी के बराबर आ जाएगी, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन के लिए कितना होगा, अभी अल्फा पार्टिकल भी निकालेंगे, अल्फा पार्टिकल भी निकालेंगे, चलो अल्फा पार्टिकल भी लिख दिया। अब अपन इतना तो जानते हैं कि अल्फा पार्टिकल को क्या-क्या लिखा जा सकता है, है ना। अल्फा पार्टिकल क्या होता है, हीलियम का न्यूक्लियस, ठीक है। तो अल्फा पार्टिकल के लिए अगर आप वेवलेंथ लिखे बेटा, तो अल्फा पार्टिकल के लिए वैसे ही जैसे अभी तक हम लोगों ने बाकी जगह पे वैल्यू सब्सटीट्यूट करा ना, सब कुछ पुट करेंगे तो इसकी जगह पे आएगा point one angstrom, point one zero angstrom upon under root V के बराबर आएगा, ठीक है। अगर न्यूट्रॉन के लिए भी कर दें हम लोग, एक और लिख ही देते हैं न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन, है ना। न्यूट्रॉन का मास कितना होता है, न्यूट्रॉन का मास कितना होता है जानते हैं अपन। अब न्यूट्रॉन के लिए अगर हम लोग कर दें तो न्यूट्रॉन के लिए जो लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी वो zero point exactly equal to proton होता है, तो 2.8 डिवाइडेड बाय अंडर रूट वी के बराबर होगा, ठीक है। तो ये पाँच वैल्यूज हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सा, पहला इलेक्ट्रॉन के लिए 12.37 divided by under root of V, then proton के लिए 0.286, और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों बराबर ही होंगे तो कोई दिक्कत की वाली, वाली बात नहीं है। ड्यूट्रॉन की अगर बात करें तो 0.2 और उसका आधा हो जाएगा अल्फा पार्टिकल जिसकी वैल्यू होगी 0.1 अपॉन एंगस्ट्रॉम, सारे वैल्यूज एंगस्ट्रॉम है, अपॉन अंडर रूट वी के बराबर। समझ में आया क्या बेटा यहाँ तक? तो अपने पास वेवलेंथ, डी ब्रॉगली वेवलेंथ का जो इक्वेशन था H upon under root of twice M E. अच्छा, अब अगर कोई गैस पार्टिकल के लिए यूज करा तो गैस पार्टिकल, ठीक है, तो गैस पार्टिकल के लिए एनर्जी कितना होता है बेटा, पता है क्या, बता सकते हैं क्या कोई? क्या जो गैस पार्टिकल के लिए एनर्जी होता है वो आपने केटीजी में पढ़ा होगा, वो होता है three by two of Boltzmann constant into temperature के बराबर होता है, ठीक है। अब इसको अगर हम लोग यहाँ पे पुट कर दें तो डी ब्रॉगली और वेवलेंथ फॉर गैस कितना आ जाएगा अगर हम लोग इसको सिंप्लीफाई करें, है ना। तो चलो इसको सिंप्लीफाई करते हैं, this is equal to H divided by divided by three by two से टू कट जाएगा तो ये आ जाएगा थ्री के एम टी, ये गैस पार्टिकल के लिए हो गया। अगर मान लो ऐसा हुआ अपने पास डी ब्रॉगली वेवलेंथ हम लोगों को किसके लिए लिखना है, ऑर्बिटल या ऑर्बिटिंग इलेक्ट्रॉन के लिए लिखना है, है ना। सो अपने को अगर ऐसा लिखना है कि find de Broglie wavelength, de de Broglie's wavelength, find de Broglie wavelength for किसके किसके लिए, ऑर्बिटिंग इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन। तो अगर ऑर्बिटिंग इलेक्ट्रॉन के लिए डी ब्रॉगली वेवलेंथ लिखें तो उसमें हम लोग क्या-क्या लिख सकते हैं, वो है H upon under root of twice, twice M into energy. अब जो एनर्जी होता है डी ब्रॉगली वेवलेंथ के लिए, है ना, डी ब्रॉगली वेवलेंथ के लिए जो एनर्जी होता है, अब यहाँ पे मास ऑफ इलेक्ट्रॉन वगैरह अपन पुट कर देंगे, ठीक है। तो जो, उम, एनर्जी होता है उसको हम लोग अगर पुट कर दें, और एनर्जी की वैल्यू किसी भी ऑर्बिट के लिए कितनी होती है, वो होती है thirteen point six, 13.6 divided by N square electron volt के लिए होती है। जब आप उस वैल्यूज को पुट करेंगे, मास वगैरह सब इंक्लूडेड है, तो एच की वैल्यू जो आ जाएगी, एच की वैल्यू जो आएगी सिंप्लीफाई करने के बाद मैं वो बता रहा हूँ, है ना, एच की वैल्यू जो आएगी वो आएगी 3.3, सॉरी लैम्डा की वैल्यू जो आएगी de Broglie wavelength 3.3 into number of या एन इज द ऑर्बिट जिसमें वो घूम रहा है एंगस्ट्रॉम के बराबर, ठीक है। जब ये एन ऊपर जाएगा, एन इज क्या, एन इज क्या, ऑर्बिट नंबर, ऑर्बिट नंबर। तो डायरेक्टली सवाल कई बार पूछा जाता कि अगर, अगर कोई इलेक्ट्रॉन है जो कि थर्ड ऑर्बिट में घूम रहा है, कोई इलेक्ट्रॉन है जो कि थर्ड ऑर्बिट में घूम रहा है, तो इलेक्ट्रॉन अगर थर्ड ऑर्बिट में घूम रहा है तो उसका डी ब्रॉगली वेवलेंथ बताएँ। तो आप यहाँ पे पुट करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं, अपने पास मास ऑफ इलेक्ट्रॉन वगैरह सब पुट कर देते हैं हम लोग, तो जो आता है वो 3.3 एन जो कि है अपने पास कौन से नंबर ऑफ ऑर्बिट में वो घूम रहा उसके बराबर आ जाता है वेवलेंथ, ठीक है। आया क्या, देखो क्रॉम्पटन इफेक्ट क्या बोल रहा है, यहाँ पे अपने पास एक इलेक्ट्रॉन है और इलेक्ट्रॉन को बम्बार्ड कराया गया एक्सरे से, जो कि वेव है, एक्सरे से। तो ये देखा गया जो इलेक्ट्रॉन है, जो इलेक्ट्रॉन है वो मूव कर गया या किसी दूसरे डायरेक्शन में चला गया, और, और जो एक्सरे है उसका वेवलेंथ चेंज हो गया। अब देखो मतलब कोलिजन हुआ, वेवलेंथ चेंज हुआ इसका और डायरेक्शन भी चेंज हो गया, मतलब यहाँ पे कोलिजन हुआ है। और कोलिजन हुआ है बेटा, अगर कोलिजन हुआ है तो कोलिजन किसमें होगा, पार्टिकल पार्टिकल में ही होगा। तो क्रॉम्पटन इफेक्ट ने क्या बोला कि ये जो एक्सरे है जो कि ऑलरेडी वेव था, वो वेव कैसा प्रॉपर्टी शो करता है, वो शो करता है क्या, पार्टिकल नेचर। तो उन्होंने क्या बताया कि any wave will also show, wave will also show particle nature, particle nature को भी बताएगा वो।
ठीक है, ठीक है। अगर यहाँ से बेटा चेंज इन मोमेंटम, यहाँ पे इसका कुछ मोमेंटम होगा तो लैम्डा डैश माइनस लैम्डा जो कि चेंज इन मोमेंटम है वो हमेशा किसके बराबर होगा, H upon H upon M naught into C जो कि रेस्ट मास है, वन माइनस कॉस थीटा के बराबर। अगर बेटा ऐसा हो जाए कि टकराने के बाद ये डायरेक्टली वापस चला जाए, टकराने के बाद डायरेक्टली, मतलब ये न्यूक्लियस है, यहाँ से एक्सरे आया, टकराया और वापस उसी पाथ को फॉलो कर ले, तो उस टाइम में कॉस थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस वन हो जाएगी, क्योंकि थीटा की वैल्यू, आ, पाई हो जाएगा। तो उस टाइम में twice H upon M naught into C आएगा। समझ में आया क्या? समझ में आया क्या? तो क्रॉम्पटन का क्रॉम्पटन शिफ्ट, क्रॉम्पटन शिफ्ट ये मैक्सिमम कब होगा? ये मैक्सिमम कब होगा? जब थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 180 डिग्री, 180 डिग्री। और मिनिमम कब होगा? मिनिमम कब होगा? जब थीटा की वैल्यू कितनी हो जाए, 0 डिग्री हो जाए, तो 0 डिग्री रहेगा। समझ में आया ना, 0 डिग्री। अच्छा, अगर क्रॉम्पटन शिफ्ट अपन ये किसको बोल रहे हैं, लैम्डा डैश माइनस लैम्डा की वैल्यू, तो अगर थीटा की वैल्यू अपने पास, आ, 180 डिग्री आया तो लैम्डा डैश माइनस लैम्डा जो कि क्रॉम्पटन शिफ्ट है वो कितना आएगा, twice H into M naught into C के बराबर आ जाएगा। समझ में आया क्या बेटा? देखो बेटा, बात कर रहे हैं हम लोग मिलिकन्स एक्सपेरिमेंट की, जिन्होंने बोला था क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज। तो उन्होंने क्या बोला, एक वेरी लॉन्ग ट्यूब था उनके पास जिसमें मार्किंग की हुई थी, जिसमें मार्किंग की हुई थी, है ना। ये सारे पोर्शन से नहीं है तो दिक्कत वाली बात ऐसी नहीं है, इसलिए मैं सिर्फ आपको क्या फील होता है वही बताऊँगा। अब देखिए यहाँ पे स्प्रेयर था जो ऑयल ड्रॉप को स्प्रे कर रहा था, है ना। तो यहाँ से ऑयल ड्रॉप स्प्रे होकर आया, यहाँ से ऑयल ड्रॉप स्प्रे होकर आया। अच्छा, तो ऑयल ड्रॉप जैसे ही स्प्रे हुआ तो यहाँ पे स्प्रे ऑयल ड्रॉप निकला, ठीक है। अब जैसे ही ये हुआ, यहाँ से, यहाँ से हम लोगों ने एक्सरे को पास कराया, एक्सरे को पास कराया, जो अपना ऑयल ड्रॉप है वो आयनाइज हो गया। तो इसके कारण क्या हुआ, यहाँ पर आयोनाइजेशन हो गया, एयर पार्टिकल्स भी आयोनाइज हुए, तो अपना जो, अ, पार्टिकल था या यहाँ पर क्या बोले ऑयल ड्रॉप था वो नेगेटिव चार्ज ले लिया, ठीक है। तो नेगेटिव चार्ज लिया, यहाँ पर आया। अब यहाँ पर जब ये नीचे की तरफ मूव करने लगा, इस पे कुछ कुछ फोर्सेस लग रहे हैं, वो अपन बात करते हैं। तो इस पे वेट के कारण इस पे एक फोर्स लग रहा होगा वेट, इस पे एक फोर्स लग रहा होगा वेट, और बिकॉज ऑफ एयर यहाँ पे एक ड्रैग फोर्स लग रहा होगा, एफ डी लिख देता हूँ। स्टोक्स लॉ जो कि आप फ्लूइड में पढ़ेंगे, स्टोक्स लॉ, उसमें एफ डी को बोलता है क्या, सिक्स जो, अ, ड्रैग फोर्स होता है six pi eta R V के बराबर होता है। V is the terminal velocity वहाँ पे, या बाद में वी, यहीं से हम लोग टर्मिनल वेलोसिटी का भी कंसेप्ट देखते हैं।
अभी ये velocity with which object is moving हम लोग ये जानते हैं, ठीक है। अब अगर इस पे एक फोर्स भी लग रहा होगा जो कि बायंसी फोर्स के कारण लग रहा होगा, तो अगर बैलेंस करके देखा जाए, है ना, तो वेट W किसके किसके बराबर है, एफ बी जो कि बायंसी फोर्स है और अपने पास ड्रैग फोर्स, तो six pi eta R V one के बराबर है, ठीक है। कुछ समय के पश्चात अपन क्या करते हैं, हम लोग क्या करते हैं, एक नेट इलेक्ट्रिक फील्ड को जनरेट कर देते हैं और नेट इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन हम लोग लिखते हैं ऊपर से नीचे। इसका क्या मतलब है बेटा, ऊपर के डायरेक्शन में प्लस होगा, नीचे के डायरेक्शन में माइनस होगा। अब यहाँ पे कहीं जब लिक्विड पार्टिकल आएगा, क्योंकि ये, क्योंकि ये नेगेटिव चार्ज है, तो इस पे ऊपर के साइड पे फोर्स लग जाएगा Q इंटू E, है ना। अब देखो Q इंटू E इस पे फोर्स लगने लगा, इस पे जो वेलोसिटी हम लोग इतना करते हैं इसको, या इतना इलेक्ट्रिक फील्ड रखते हैं कि इसकी वेलोसिटी ऊपर की तरफ आ जाए, तो ऊपर की तरफ वेलोसिटी आ गई, तो अपन ऊपर की तरफ वेलोसिटी को लिख लिए we to suppose लिख लिए, ठीक है। अब अगर मोशन ऊपर हो रहा है बेटा, तो ड्रैग फोर्स तो नीचे ही लगेगा। बायंसी में कोई चेंज होगा क्या? बायंसी तो एज इट इज लगेगा और नीचे की तरफ वेट लगेगा। तो देखो अपने पास सेकेंड केस में क्या क्या है, F B plus Q E वो किसके बराबर है, वो किसके बराबर है, ड्रैग फोर्स जो कि है सिक्स पाई, अभी हो गया six pi eta R into V two plus weight, plus weight, है ना। ये एफ बी है, ये भी एफ बी है, ये इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है। जब आप दोनों इक्वेशन को ऐड कर देंगे, वन प्लस टू कर देंगे, तब क्या होगा, ये, ये, ये और ये कैंसिल आउट हो जाएगा। तो उस टाइम में कितना आएगा बेटा, उस टाइम में Q इंटू E की वैल्यू कितनी आ जाएगी, कितनी आ जाएगी, वो आ जाएगी six pi eta R V one plus V two. यहां से आप इलेक्ट्रिक फील्ड को भी डिवाइड कर दोगे, डिवाइड कर दोगे, इलेक्ट्रिक फील्ड को निकाल कर यहाँ पे डिवाइड कर दोगे, तब जो Q आएगा वो अपन जब सिंप्लीफाई करते हैं तो देखते हैं कि वो हमेशा आइदर E आ रहा या टू ई आ रहा या थ्री ई आ रहा या फोर ई आ रहा। तो हम लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया और देखा कि एन की ये जो है वो एन के फॉर्म में ही आ रहा। तो वहां से क्या बोला उन्होंने कि जो चार्ज होगा वो हमेशा क्वांटाइज होगा। तो उन्होंने यहां से बोला Q is equal to N E के बराबर होगा। यही था मिल्कन का एक्सपेरिमेंट। समझ में आया क्या बेटा? तो देख बेटा इसमें क्या बोल रहा, इसमें क्या बोल रहा, फोटो इमिशन टेक्स प्लेस, इसमें क्या बोल रहा, photo emission takes place the factor by which maximum velocity of emitted. अब देखो अपने को पता है जो भी एनर्जी होगा वो दो चीजें।